अंत निश्चित है। हर उस फैलाए गए भ्रम एवं दुष्प्रचार का जिसके आधार पर सनातन धर्म को बर्बाद करने के प्रयास किए जाते हैं। सनातनियों का अपमान कर उन्हें नीचा दिखाना न केवल अल्पसंख्यकों एवं लिबरल ब्रिगेड का भी पसंदीदा काम हो गया है। उनकी सोच ऐसी है कि वे अपने सनातनी अस्तित्व पर सवाल उठाने से भी नहीं हिचकते हैं। वहीं कुछ शांति दूत इस मुद्दे पर लगातार एक मिशन मोड पर आ चुके हैं कि कैसे भी करके सनातनी संस्कृति को क्षति पहुंचा सके, परंतु हिंदुओं के पास भी ऐसी ठोस मान्यताएं और धार्मिक विश्वास है जिसका परिणाम यह है कि उनकी संस्कृति को क्षति पहुंचाने की सोच रखने वाले स्वयं ही विनाश के मुहाने पर पहुंच जाते हैं और ऐसा ही कुछ एक बार पुनः हुआ है। नमस्कार, स्वागत है आपका टीएफआई पर, जो है देश का सबसे विश्वसनीय ऑल्टरनेट न्यूज मीडिया पोर्टल, और मैं अनिमेश पांडे आपको अवगत कराऊंगा कि कैसे इस्लामिस्टों ने श्री कृष्ण की पवित्र Bet Dwarka पर अतिक्रमण जमाया था और कैसे अब सरकारी बुलडोजर उसे मुक्ति दिलाने के मार्ग पर अग्रसर हो रहे हैं। इससे पूर्व कि हम आगे बढ़े, यदि आपको हमारे काम और हमारे विचार पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को अवश्य Subscribe कीजिए एवं हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें। तो अविलंब आरंभ करते हैं। 2019 में देश के सर्वोच्च न्यायालय ने एक ऐतिहासिक निर्णय लिया था जिसने सनातनी विरोधी सोच रखने वाले और सनातन को खत्म करने की मंशा रखने वालों को बहुत बड़ी चोट पहुंचाई थी। सुप्रीम कोर्ट ने दशकों से चले आ रहे अयोध्या के राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद विवाद को हल कर राम जन्मभूमि का अधिकार हिंदू पक्ष को देते हुए सुन्नी वक्फ बोर्ड को एक बड़ा झटका दिया था। इसके साथ ही यह तय हो गया था कि सनातनियों को कुछ समय के लिए परेशान तो किया जा सकता है, परंतु आस्था के मुद्दे पर उन्हें पराजित करना लगभग असंभव है। राम जन्मभूमि मुद्दे के हल होने के पश्चात भी वक्फ बोर्ड सुधरा नहीं है। वक्फ बोर्ड एवं इस्लामिक कट्टरपंथी अनेक हिंदू मंदिरों और आस्था के प्रतीकों पर दिन प्रतिदिन अपना दावा करते आए हैं। इन्होंने इस बार तो Bet Dwarka नामक धार्मिक स्थल को अपना शिकार बनाने का प्रयास किया था। इन्होंने पूरा प्रयास किया कि किसी भी तरह से द्वारका बेट के दो द्वीपों को अपना बताकर इस स्थान पर कब्जा किया जा सके, परंतु इस बार उनके मंसूबों को झटका लगा है क्योंकि अब इन क्षेत्रों पर दावा करने वाले अल्पसंख्यकों को निशाने पर लेते हुए उनके अतिक्रमणों को ताबड़तोड़ तरीके से तोड़ा जा रहा है। सूचनाएं सामने आई थी कि बेट द्वीप यानी Bet Dwarka की भूमि पर विभिन्न प्रकार की अवैध गतिविधियों पर नकेल कसने के लिए संबंधित विभाग के अधिकारियों एवं कर्मचारियों के साथ-साथ पूरे सौराष्ट्र पुलिस बेड़े के अधिकारियों ने एक साथ एक मेगा ऑपरेशन शुरू किया था। भगवान श्री कृष्ण के महल एवं सरकारी भूमि पर धार्मिक और अन्य जबरदस्ती गतिविधियां भी देखी गई थी। Bet Dwarka में पुलिस एवं प्रशासन द्वारा अवैध निर्माणों को तोड़ना शुभ प्रारंभ किया गया है। Bet Dwarka में हनुमान दांडी मार्ग और बालापार क्षेत्रों में पांच जेसीबी मशीनों द्वारा तोड़फोड़ का कार्य प्रारंभ कर दिया गया। Bet Dwarka और ओखा के कुछ मुसलमान नेताओं को पुलिस ने सतर्कता बरतते हुए राउंड अप पर लिया है। इसके साथ ही पुलिस ने Bet Dwarka के निवासियों से अपने घर में ही रहने की अपील की है। इसलिए द्वारका में पुलिस की सक्रियता काफी बढ़ चुकी है। रिपोर्ट्स के अनुसार Bet Dwarka में एसआरपी एवं एसपी समेत काफी भारी संख्या में पुलिस बल को तैनात किया गया है। Bet Dwarka में रेंज आईजी समेत शीर्ष पुलिस उच्चाधिकारी मौजूद थे। यहां पर 1000 पुलिस कर्मियों को तैनात किया गया था। सरकारी भूमि पर भी अवैध अतिक्रमण हटाया गया है। रिपोर्ट्स के अनुसार देवभूमि द्वारका जिले के Bet Dwarka में पुलिस टीम हथियार और आंसू गैस समेत साधनों से लैस होकर डेमोलिशन करने पहुंची थी। इनके साथ ही राजस्व, मरीन, वन विभाग एवं अन्य टीमें भी वहां पहुंच गई। शनिवार देर तक चली कार्रवाई में प्रशासन को लगभग पचपन हजार वर्ग फीट जमीन से अतिक्रमण हटाने में सफलता मिली। कुल 21 जगहों पर प्रशासन का बुलडोजर चलाया गया है। महत्वपूर्ण बात यह है कि इसकी कीमत करोड़ों रुपए में बताई जा सकती है। संवेदनशील माने जाने वाले Bet Dwarka में लोगों को काम के बिना बाहर आवाजाही पर रोक लगा दी गई थी। इस मामले में स्थानीय प्रशासन ने सख्ती बरतते हुए इस क्षेत्र में जैमर का भी इस्तेमाल किया, जिससे अफवाह फैलाने पर रोक लगा सके। वहीं कार्रवाई में द्वारका जिले के अतिरिक्त पुलिस ने राजकोट, पोरबंदर, सुरेंद्रनगर, जामनगर, मोरबी जिले की पुलिस को भी सतर्क रहने को कहा, जो इस ऑपरेशन में सम्मिलित भी रहे। Bet Dwarka में सुबह से ही बोटों में सवार होकर पुलिस पहुंचने लगी थी। इनके अतिरिक्त दूसरे विभाग के कर्मचारी भी शामिल थे। इस कार्रवाई में विशेष रूप से लाई गई पांच जेसीबी के मदद से विध्वंस प्रारंभ हुआ। जिले के पुलिस अधीक्षक नितेश पांडे ने बताया कि समुद्री सीमा की सुरक्षा और देश की आंतरिक सुरक्षा के संबंध में Bet Dwarka में हुए अतिक्रमण के संबंध में सर्वे किया गया था। इसके बाद नियमानुसार सभी को नोटिस देकर स्थान खाली करने की समय सीमा तय कर दी गई थी। इसके पश्चात अतिक्रमण हटाने के लिए कार्रवाई शुरू की गई। इसमें नौ पुलिस उपाधीक्षक, पुलिस इंस्पेक्टर, पीएसआई, हथियारधारी, एसआरपी इत्यादि भी शामिल थे। हाल में दुकानों एवं कच्चे पक्के मकानों को तोड़ने का काम हनुमान दांडी और बालापुर क्षेत्र से प्रारंभ किया गया था। यह एक कब्जा था जो कि सनातनियों की हिंदू मान्यताओं को वक्फ बोर्ड द्वारा चोट पहुंचाने की कोशिश का नतीजा था।
वक्फ बोर्ड ने इस जमीन को अपना बताने की कोशिश की, परंतु इस मुद्दे पर बड़ा झटका तो बोर्ड को गुजरात हाईकोर्ट से ही लगा था। गुजरात के उच्च न्यायालय ने वक्फ बोर्ड के इस दावे पर एक वर्ष पूर्व ही आश्चर्य जताते हुए पूछा कि कृष्ण नगरी पर आप कैसे दावा कर सकते हैं, और इसके पश्चात गुजरात उच्च न्यायालय ने इस याचिका को भी खारिज कर दिया था। बता दें कि Bet Dwarka में करीब आठ टापू हैं, यानी द्वीप, जिनमें से दो पर भगवान श्री कृष्ण के मंदिर बने हुए हैं। इस मामले में प्राचीन कहानियां बताती हैं कि भगवान श्री कृष्ण की आराधना करते हुए मीराबाई ने यहीं पर उनकी मूर्ति बनाई थी और उन्हीं की मूर्ति में वे समा गई थी। Bet Dwarka के इन दो टापू पर करीब सात हजार परिवार रहते हैं, जिनमें से छह हजार परिवार अल्पसंख्यक यानी मुसलमान हैं। ये द्वारका के तट पर एक छोटा सा द्वीप है और ओखा से कुछ ही दूरी पर स्थित है। वक्फ बोर्ड इसी के आधार पर इन दो टापू पर अपना दावा जताता है कि यहां बहुसंख्यक आबादी मुस्लिम है और इसीलिए इस Bet Dwarka के टापुओं पर मुस्लिम वर्ग और वक्फ बोर्ड का हक है। गुजरात हाईकोर्ट ने इस मामले को ज्यादा नहीं बढ़ाया। वक्फ बोर्ड आए दिन किसी न किसी सनातनी मंदिर की भूमि को अपना बनाकर उस पर कब्जा करने की नीति अपनाने लगता है, परंतु मुस्लिम वर्ग को अब झटका लगा है। एक महत्वपूर्ण बात यह भी सामने आई है कि हाल ही में जिस पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया नामक इस्लामिक संगठन को प्रतिबंधित किया गया था, उसका सीधा संबंध भी इस याचिका और वक्फ बोर्ड की जमीन वाले दावे से है। वक्फ बोर्ड को आक्रोशित करने और उनसे इस मुद्दे पर कोर्ट जाने की बात यही पीएफआई करती रही और वही पीएफआई के विरुद्ध पिछले हफ्ते केंद्र सरकार ने ताबड़तोड़ कार्रवाई करते हुए उसका अस्तित्व तक मिटा दिया है। और अब द्वारका के इस मुद्दे पर पीएफआई की मदद से आवाज उठाने वाले सनातनी विरोधी लोगों को बुलडोजर एक्शन के बाद तगड़ा झटका लगा है। अब वक्फ बोर्ड को सीधे तौर पर यह एहसास हो जाना चाहिए कि हिंदू अपनी धार्मिक मान्यताओं वाली किसी भी जमीन को छोड़ने वाले नहीं हैं। यदि इस्लामिस्टों को यह लगता है कि राम मंदिर मुद्दे के हल होने के पश्चात सनातनी आगे अपने मंदिरों के लिए वैधानिक लड़ाई नहीं करेंगे तो वे गलत हैं। एक महत्वपूर्ण बात यह भी है कि मुस्लिम वर्ग को प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट से संरक्षण की आशा रहती है, परंतु वाराणसी के ज्ञानवापी केस से लेकर मथुरा के श्री कृष्ण जन्मभूमि शाही मस्जिद विवादित मामले में कोर्ट ने प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट तक को किनारे कर दिया और यही आने वाले समय में अन्य मंदिरों के साथ जुड़े विवादों को लेकर भी हो सकता है और यह वक्फ बोर्ड के लिए अब तक का सबसे बड़ा झटका सिद्ध होगा।